नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल reading lovers पर। दोस्तों आज की जो वीडियो इसमें हम करने वाले हैं आपका जो सीईटी में जो ग्रुप डी वाला जो एग्ज़ाम हाल ही में होने वाला है, और ये जो हम यहाँ पर क्वेश्चन करने वाले हैं आपके ग्रुप डी के अलावा HSSC का कोई अन्य एग्ज़ाम हो, चाहे इसमें आपका एस टेट वाला एग्ज़ाम है और डी टी प्लस बी वाला है या फिर एकलव्य मॉडल वाला है। तो कहने का अर्थ यह है कि यहाँ पर क्वेश्चन करने वाले हैं आपके सभी एग्जामों के लिए ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और अगर आप हमारी इनसे पहले वाली वीडियो को अगर आप देखना चाहते हैं तो इसे आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। हम यहाँ पर current affair, Hindi, English, Haryana G K, इन सभी से संबंधित जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है उनको करने वाले हैं। तो जिसमें हमारा यहाँ पर पहला जो क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पुराने संसद भवन के लिए क्या नाम सुझाया है? तो जो भारत के प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी, इन्होंने हाल ही में जो पुराना संसद भवन था तो उसका जो नाम बदला है, तो वो क्या नाम बताया गया है उसका, क्योंकि अब लोकसभा में जो महिला बिल वो भी पारित हुआ था, वो जो नया जो भवन बना है उसमें पारित हुआ था, और जो पुराना संसद भवन है फिर उसका नाम बदला गया है। अब इसका नाम इनमें से क्या है? संविधान भवन, संविधान सदन, राष्ट्र गौरव सदन या गांधी भवन। तो इसका जो यहाँ पर नाम जो सुझाया गया है, नाम जो रख दिया गया है, तो ये जो ऑप्शन बी में आया है, तो इसको आप संविधान सदन के नाम से जाना जाएगा, जो पुराना संसद भवन था। तो एग्जाम की दृष्टि से जाए यहाँ पर ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और कल थी उन्नीस तारीख, तो उन्नीस तारीख में जो नया जो जो नया जो सभा जो लगी थी तो वो नए संसद भवन में ही जा सत्र जो बुलाया गया था। उसके बाद आ जाता है नेक्स्ट हमारा, खादी और ग्राम उद्योग ने खादी उत्पादों को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ समझौता किया है? किसने? खादी और ग्राम उद्योग आयोग ने। प्रसार भारती, नीति आयोग, रिलायंस फाउंडेशन या इनमें से कोई सा भी नहीं। और यहाँ पर इसमें देखें तो हमारा सी आंसर रहेगा ऑप्शन ए वाला। तो ये है प्रसार भारती के साथ। किसने? खादी और ग्राम उद्योग ने खादी उत्पादों को बढ़ावा देने के लिए प्रसार भारती जैन के साथ समझौता किया है। उसके बाद है भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता पर पीपुल्स जी ट्वेंटी नामक ई पुस्तक का अनावरण किसने किया है? तो भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता पर पीपुल्स जी ट्वेंटी नामक ई पुस्तक का अनावरण अमित शाह, एस जयशंकर, अनुराग ठाकुर या अपूर्व चंद्रा। और यहाँ पर जो हमारा इसमें सही आंसर है ऑप्शन डी वाला, तो यह है अपूर्व चंद्रा। तो भारत में जो ये जी ट्वेंटी अध्यक्षता पर पीपुल्स जी ट्वेंटी नामक ई पुस्तक का अनावरण, तो ये अपूर्व चंद्रा जो है इनके द्वारा किया गया है।
उसके बाद आ जाता है होयसल के पवित्र मंदिर समूह को यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट के लिस्ट में शामिल किया गया है और ये किस राज्य में है? होयसल की पवित्र मंदिर समूह को यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया है और कौन से राज्य में है? ये तमिलनाडु में है, केरल, कर्नाटक या फिर बिहार में। तो ये कहाँ पर है? और यहाँ पर देखें तो ऑप्शन रहेगा सी वाला, तो ये कर्नाटक में है। उसके बाद आ जाता है इंटरनेशनल रेड पांडा डे प्रतिवर्ष मनाया जाता है अठारह उन्नीस सितंबर के दूसरे या फिर तीसरे शनिवार को। तो इंटरनेशनल रेड पांडा डे ये प्रतिवर्ष मनाया जाता है और यहाँ पर रहेगा ऑप्शन डी सितंबर के तीसरे शनिवार को। उसके बाद आ जाता है भारतीय नवीनीकरण ऊर्जा विकास एजेंसी ने परियोजनाओं के वित्त पोषण के किस बैंक के साथ समझौता किया है? भारतीय नवीनीकरण ऊर्जा विकास एजेंसी ने परियोजनाओं के वित्त पोषण के लिए कौन से बैंक के साथ समझौता किया गया है? Bank of Maharashtra, State Bank of India, Punjab National Bank या यूनियन बैंक ऑफ इंडिया। तो यहाँ पर जो ये समझौता जो किया गया है, ये जो बैंक है और इसका नाम है बैंक ऑफ महाराष्ट्र, जो यहाँ पर ऑप्शन ए में है। नेक्स्ट आ जाता है केंद्रीय जांच ब्यूरो सी बी आई के नए उप महानिरीक्षक के रूप में हाल ही में किन्हें नियुक्त किया गया है? कुलदीप द्विवेदी, अमन सिन्हा, विजय कोहली या अंगद मिश्रा। तो जो सी बी आई के नए उप महानिरीक्षक इनमें से किन्हें नियुक्त किया गया है? केंद्रीय जांच ब्यूरो जिसे कह देते हैं। और ये जो यहाँ पर नियुक्त किए गए हैं, जो यहाँ पर ऑप्शन ए में आए हैं, तो यह है कुलदीप द्विवेदी। उसके बाद है प्रवर्तन निदेशालय के निदेशक कौन है जिनका कार्यकाल हाल ही में बढ़ा दिया गया है? विवेक कुमार सिन्हा, एस के मिश्रा, रवि शंकर नागर या अनूप लोहाटी। तो परिवर्तन निदेशालय के निदेशक जिनका कार्यकाल हाल ही में बढ़ा दिया गया है और यहाँ पर इसमें देखें तो ऑप्शन रहेगा पी वाला, तो यह है एस के मिश्रा जिनका कार्यकाल हाल ही में बढ़ा दिया गया है। उसके बाद है एशियाई युवा और जूनियर वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस का आयोजन हाल ही में किस राज्य में किया जा रहा है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार या फिर हरियाणा में। तो एशियाई युवा और जूनियर वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस का आयोजन तो ये किस राज्य में किया जा रहा है या किया गया है? और यहाँ पर रहेगा ऑप्शन ए, तो ये हुआ है उत्तर प्रदेश में एशियाई युवा और junior weight lifting weight lifting championship दो हज़ार तेईस।
उसके बाद आ जाता है फूड डिलीवरी प्लेटफॉर्म स्विगी ने सह ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च करने के लिए किस बैंक के साथ साझेदारी की है? किसने? जो फूड डिलीवरी प्लेटफॉर्म है, तो इसने ये जो कंपनी है स्विगी, तो सह ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च करने के लिए बैंक के साथ समझौता किया है State Bank of India, Bandhan Bank, I C I C I Bank या H D F C bank के साथ। और यहाँ पर देखें तो ऑप्शन रहेगा डी वाला, तो यह है H D F C bank. उसके बाद है सीरिया में भारत के अगले राजदूत के तौर पर हाल ही में किन्हें नियुक्त किया गया है? सैयद अकबरुद्दीन, राहुल मिश्रा, पी के सिन्हा या इरशाद अहमद। तो सीरिया में भारत के अगले राजदूत के तौर पर हाल ही में नियुक्त किया गया है और ये नियुक्त हुए हैं जो ऑप्शन डी में आए हैं, तो इनका नाम है इरशाद अहमद। उसके बाद है विश्व विश्व हेपेटाइटिस दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? सताईस, अट्ठाईस, उनतीस या फिर तीस जुलाई को। तो विश्व हेपेटाइटिस दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है और यह मनाया जाता है प्रतिवर्ष अट्ठाईस जुलाई को। उसके बाद है केरल स्टार्टअप मिशन ने फिटनेस स्टार्टअप को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ हाल ही में समझौता किया है? किसने? केरल स्टार्टअप मिशन ने। नीति आयोग, मेटा, I F S C A या गूगल। तो केरल स्टार्टअप मिशन ने फिटनेस स्टार्टअप को बढ़ावा देने के लिए, और यहाँ पर हमारा आंसर रहेगा ऑप्शन सी वाला, तो यह है I F S C A. उसके बाद आ जाता है दुनिया के सबसे बड़े म्यूजियम युगे युगीन भारत का निर्माण किस शहर में किया जाएगा? तो ये दुनिया का सबसे बड़ा म्यूजियम होगा युगे युगीन भारत। तो ये कहाँ पर बनेगा, इसका जो निर्माण है ये किया जाएगा नई दिल्ली, जयपुर, मुंबई या फिर लखनऊ में। और इसका जो निर्माण किया जाएगा तो ये नई दिल्ली में किया जाएगा, तो ऑप्शन रहेगा ये वाला। उसके बाद आ जाता है कंबोडिया के प्रधानमंत्री हाल ही में कौन है जिन्होंने हाल ही में इस्तीफा देने का फैसला लिया है? तो एक कंबोडिया के प्रधानमंत्री हुनसेन, नोरोडम सिहोनोक, हुन मेनेट या सैम रेंसी। तो ये कंबोडिया के प्रधानमंत्री हैं जिन्होंने हाल ही में इस्तीफा देने का फैसला लिया है और इनका नाम है हुन सेन, जो यहाँ पर ऑप्शन ए में है।
उसके बाद है मेरी माटी मेरे देश अभियान किस मंत्रालय की एक पहल है? पंचायती राज, ग्रामीण विकास मंत्रालय, खान, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय। मेरी माटी मेरा देश अभियान तो किस मंत्रालय की एक ये पहल है? और ये पहल है ग्रामीण विकास मंत्रालय की, जो यहाँ पर ऑप्शन बी में है। उसके बाद आ जाता है इंडिया ए आई ने उभरती प्रौद्योगिकियों को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? किसने? इंडिया ए आई ने। स्पेसएक्स, गूगल, मेटा या माइक्रोसॉफ्ट। तो ये ए, इंडिया ए आई ने जो हाल ही में समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं और ये किए गए हैं मेटा के साथ, फेसबुक कह देते हैं जिसे। उसके बाद आ जाता है आर्मी पोस्टल सर्विस ने पहली स्थायी आधार नामांकन केंद्र का उद्घाटन किस शहर में किया है? आर्मी पोस्टल सर्विस ने पहली स्थायी आधार नामांकन केंद्र का उद्घाटन नई दिल्ली, मुंबई, कोलकाता या फिर चेन्नई। और इनमें देखें तो हमारा सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए वाला, तो यह है नई दिल्ली। उसके बाद आ जाता है जर्मनी में हॉकी टूर्नामेंट के लिए जूनियर भारतीय हॉकी टीम का कप्तान हाल ही में किन्हें नियुक्त किया गया है? तो जर्मनी में हॉकी टूर्नामेंट के लिए अभिषेक सिन्हा, जलज सक्सेना, उत्तम सिंह या बॉबी सिंह धामी। तो जर्मनी में हॉकी टूर्नामेंट के लिए जूनियर भारतीय हॉकी टीम का कप्तान जो हाल ही में नियुक्त किए गए हैं और इनका नाम है उत्तम सिंह, जो यहाँ पर ऑप्शन सी में है। नेक्स्ट आ जाता है किस अफ्रीकी देश में सेना ने तख्ता पलट कर राष्ट्रपति को पद से हटा दिया है? तो ये अफ्रीकी देश है जहाँ पर राष्ट्रपति को पद से हटा दिया गया है, केन्या, अंगोला, युगांडा या फिर नाइजीरिया। और ये जो देश है इसका नाम है नाइजीरिया, जो ऑप्शन डी में है। उसके बाद है एशियन पेंट्स ने कंपनी के नए अध्यक्ष के रूप में हाल ही में किन्हें नियुक्त किया है? तो एशियन पेंट्स कंपनी के नए अध्यक्ष हाल ही में कौन बने हैं? रवि रंजन सिंह, आर सेसाई, महेश अग्रवाल या अजय सिन्हा। तो एशियन पेंट्स ने कंपनी के नए अध्यक्ष के रूप में जो हाल ही में नियुक्त किया गया है इनका नाम है आर सेसाई, जो यहाँ पर ऑप्शन बी में है। तो ये तो हमारे यहाँ पर करंट अफेयर से संबंधित क्वेश्चन थे। अब हमारे जो यहाँ पर अन्य सब्जेक्ट से संबंधित क्वेश्चन आ जाते हैं, तो जिसमें हमारा यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, पूर्व वैदिक आर्यों का धर्म मुख्यतः इनमें से क्या था?
तो इनका धर्म क्या था? भक्ति, प्रकृति पूजा व यज्ञ, मूर्ति पूजा व यज्ञ या प्रकृति पूजा व भक्ति। तो पूर्व वैदिक आर्यों का धर्म मुख्यतः क्या था? और इनका जो धर्म था ऑप्शन सी वाला, प्रकृति पूजा और यज्ञ करना। उसके बाद आ जाता है आर्य शब्द ये इंगित करता है नृजाति समूह, भाषा समूह या यावरी जन या फिर श्रेष्ठ वंश को। तो आर्य शब्द ये किसे इंगित करता है? और यहाँ पर देखें तो ऑप्शन रहेगा डी, डी वाला, तो ये करता है श्रेष्ठ वंश को। उसके बाद आ जाता है सुमेलित करने का। सूची एक को दो के साथ मिलान करना है। तो यहाँ पर वैदिक नदियां हैं और साथ में आधुनिक नाम है। जैसे यहाँ पर कुंभा है, तो कुंभा जो है ये वैदिक नदियाँ और आधुनिक नाम इसे अब क्या कहा जाता है। और यहाँ पर इसमें देखें तो ऑप्शन बी को माना गया है, दो तीन एक और चार को। तो कुंभा जो है इसे प्राचीन समय में कहा जाता था और अब इसे काबुल कह देते हैं। ऐसे परुषणी है, इसको रावी कह देते हैं। सदानीरा को गंडक कह देते हैं और सतुद्री जो है इसको सतलुज कहा जाता है। तो ये प्राचीन नाम थे और ये आधुनिक अब के नाम हैं जो कहा जाता है। उसके बाद है प्राचीन भारतीय समाज के प्रसंग में निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द तीन के वर्ग का नहीं है? कुल, कोष, वंश या फिर गोत्र। तो प्राचीन भारतीय समाज के प्रसंग में निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द तीन के वर्ग का नहीं है? और जो ऑप्शन सी में आए हैं तो ये कोष है। उसके बाद आ जाता है अध्यात्म ज्ञान के विकास में नचिकेता और यम का संवाद किस उपनिषद में हमें प्राप्त होता है? नचिकेता और यम संवाद बृहदारण्यक उपनिषद, कठ, छांदोग्य या फिर केन उपनिषद में। तो नचिकेता और यम का जो हमें संवाद जो मिलेगा तो ये कठ उपनिषद में मिलेगा, जो यहाँ पर ऑप्शन सी में है। चार जो वेद हैं ऋग, यजुः, साम और अथर्ववेद, तो उन्हीं में आता है ये कठ उपनिषद भी। उसके बाद आ जाता है उपनिषद। उपनिषद पुस्तकें हैं धर्म, विधि, योग या फिर दर्शन पर आधारित। उपनिषद, उपनिषद का मतलब होता है गुरु के समीप बैठकर जहाँ पर किसी से विद्या ग्रहण की जाती है। तो ये किस पर आधारित है? और यहाँ पर रहेगा ऑप्शन डी, तो यह है दर्शन पर आधारित। नेक्स्ट आ जाता है निम्नलिखित चार वेदों में से किस एक में जादुई माया और वशीकरण का वर्णन है? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद या फिर अथर्ववेद में। तो जादू टोने, माया, वशीकरण तो ये होते हैं उसमें। और जो ऑप्शन सी वाला है तो ये अथर्ववेद में है। अथर्वा जो ऋषि हुए हैं इन्हीं के नाम पर इनका नाम रखा गया था अथर्ववेद।
उसके बाद आ जाता है यहाँ पर सुमेलित करने का, सूची एक को दो के साथ मिलान करना है। और मिलान करने में हम यहाँ पर देखें तो जो है हमारा ऑप्शन ए इसमें बनेगा, तो ए बनेगा यहाँ पर चार दो एक और तीन। तो जैसे ऋग्वेद है इसका रहेगा फोर्थ वाला स्त्रोत एवं प्रार्थनाएं है। यजुर्वेद इसमें आ जाता है कर्मकांड, स्त्रोत एवं कर्मकांड। सामवेद जो है इसको संगीत में कहा गया है। और अथर्ववेद जो ये तंत्र और वशीकरण से संबंधित है। उसके बाद आ जाता है निम्नलिखित अभिलेखों में से कौन सा ईरान से भारत में आर्यों के आने की सूचना देता है। तो एक कौन सा अभिलेख है जो ईरान से भारत में आर्यों के आने के बारे में बताता है? मानसेहरा, बोगजकोई, शाहजहांगढ़ या फिर जूनागढ़। और इनमें देखें तो ऑप्शन रहेगा सी वाला, तो यह है बोगजकोई। उसके बाद है धर्म तथा ऋतु भारत की प्राचीन वैदिक सभ्यता के केंद्रीय विचार को चित्रित करती है। और इस संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन है कि धर्म व्यक्ति के दायित्वों एवं स्वयं तथा दूसरों के प्रति व्यक्तिगत कर्तव्यों की संकल्पना थी। ऋत मूलभूत नैतिक विधान था जो सृष्टि और उसमें अंतर्निहित सारे तत्वों के क्रियाकलापों को संचालित करता था। तो अब यहाँ पर कौन सा सही है? और इनमें सही देखें तो ऑप्शन सी अर्थात एक और दो दोनों ही यहाँ पर सही माने गए हैं कि धर्म व्यक्ति के दायित्व और स्वयं तथा दूसरों के प्रति व्यक्तिगत कर्तव्यों की संकल्पना थी। ऋतु मूलभूत नैतिक विधान था जो सृष्टि और उसमें अंतर्निहित सारे तत्वों के क्रियाकलापों को संचालित करता था। तो इस प्रकार से जो है यहाँ पर दोनों ही माने गए हैं। उसके बाद आ जाता है कौन सी प्रथा चतुष्टय वेद उत्तर काल में प्रचलित हुई थी? धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ, संन्यास, इंद्र, सूर्य, रुद्र, मरुत। तो कौन सी प्रथा चतुष्टय वेदोत्तर काल में प्रचलित हुई थी? और यहाँ पर देखें तो ऑप्शन रहेगा सी वाला, तो ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास। उसके बाद है आरंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित नदी है। किसमें? वैदिक साहित्य में सिंधु, स्तुद्री, सरस्वती या फिर गंगा। तो आरंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित नदी और इनमें है सिंधु, जो यहाँ पर ऑप्शन ए में है। उसके बाद आ जाता है ऋग्वेद में रचनाएं हैं एक हज़ार अट्ठाईस, सत्रह, अड़तालीस या एक हज़ार बीस। तो कितनी रचनाएं हैं? और ये मानी गई है एक हज़ार अट्ठाईस। उसके बाद है गोत्र शब्द का प्रयोग सबसे पहले हुआ था अथर्व, ऋग्वेद, यजुर्वेद या फिर सामवेद में। तो गोत्र शब्द का सर्वप्रथम जो प्रयोग हुआ है और यहाँ पर माना गया है ऑप्शन बी ऋग्वेद में।
नेक्स्ट आ जाता है, निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? गोपथ यजुर्वेद का एक ब्राह्मण है, शिल्पवेद अथर्ववेद का एक उपवेद है। तो कोट वाला क्वेश्चन है, कौन से वाला यहाँ पर सही है? सही जो है केवल बी को माना गया है, केवल दो। शिल्पवेद अथर्ववेद का ही एक उपवेद है। गोपथ ब्राह्मण जो है यह यजुर्वेद में नहीं आता है, गोपथ ब्राह्मण अथर्ववेद में आता है, एक अकेला ही ब्राह्मण है गोपथ ब्राह्मण। तो इसी कारण से केवल दो को ही सही माना गया है। उसके बाद जो नेक्स्ट आ जाते हैं हमारे, नेक्स्ट है यहाँ पर निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और इसमें सत्य कथन को बताइए। आधुनिक समय में ब्रह्मांड की उत्पत्ति के संबंध में सर्वमान्य सिद्धांत बिग बैंग यह सिद्धांत है। ब्रह्मांड का विस्तार संबंधी प्रमाण एडविन हबल ने दिया, होयल ने ब्रह्मांड के संकोचन संबंधी अवधारणा को प्रस्तुत किया, या फिर ये सभी। और इनमें जो माना गया है ऑप्शन सी को कि होयल ने ब्रह्मांड के संकोचन संबंधी अवधारणा को प्रस्तुत किया था। और यहाँ पर साथ में ही इसके जो है बारे में डिटेल दी गई है, क्योंकि होयल ने ब्रह्मांड की उत्पत्ति के संबंध में स्थिर अवस्था संकल्पना को प्रस्तुत किया, जिसमें उन्होंने बताया था कि ब्रह्मांड का विस्तार नहीं हो रहा है बल्कि ब्रह्मांड किसी भी समय में एक जैसा ही रहा है, जिसकी और इसकी उत्पत्ति आज से बारह अरब वर्ष पूर्व हुई थी और इसमें हाइड्रोजन तथा हीलियम गैसों की सर्वाधिक मात्रा विद्यमान है। उसके बाद जो नेक्स्ट आ जाता है, खगोलीय पिंडों के संबंध में कौन सा कथन यहाँ पर सही नहीं है? पहला रहेगा कथन की अंतरिक्ष में सप्तऋषि मंडल की सहायता से ध्रुव तारे की स्थिति को देखा जा सकता है। ध्रुव तारा एक गतिशील तारा होता है जो अंतरिक्ष में भ्रमण करता रहता है। आप, आपने सप्तऋषि तारामंडल भी देखा होगा। इसके साथ साथ ध्रुव तारे की स्थिति को देखा जा सकता है। और यहाँ पर देखें तो ऑप्शन केवल जब बी है इसी को ही माना गया है कि ध्रुव तारा एक गतिशील तारा है जो अंतरिक्ष में भ्रमण करता रहता है। ध्रुव तारा देखा होगा आपने जो सबसे तेज चमकता है आकाश में, एक अकेला वही ऐसा तारा है जो सबसे ज़्यादा तेज चमकता है। और यह सप्तऋषि तारामंडल भी होता है वैसे, लेकिन यहाँ पर इसमें इसके अनुसार सही नहीं है। सप्तऋषि होते हैं जहाँ पर एक साथ में जो आपने सात तारे बने हुए देखे होंगे आकाशमंडल में, तो उसको सप्तऋषि कह देते हैं। तो यहाँ पर इसके बारे में बताया गया है कि खगोलीय पिंडों के संबंध में कथन दो जाए यही सही नहीं है, क्योंकि ध्रुव तारा एक स्थिर व स्थायी तारा होता है जो उत्तर दिशा को दिखाता है। इसकी सहायता से रात्रि में लोगों को दिशा के निर्धारण में सहायता मिलती है। पहले जो प्राचीन समय में जो होता था, इसमें लोग जो ध्रुव तारा की सहायता से ही अपनी दिशाओं का पता लगाते थे।
तो ध्रुव तारा एक स्थिर व स्थायी तारा है जो उत्तर दिशा को दिखाता है और इसकी सहायता से रात्रि में लोगों को दिशा के निर्धारण में सहायता मिलती है। इसके निकट सप्तऋषि और सौप्रिय तारामंडल स्थित है। तो ये आकाश में आपने देखे होंगे एक साथ जाए सात तारे बने हुए होते हैं, वो सात ही अकेले होते हैं, बाकी और तो सभी अलग अलग है लेकिन वो पास पास में होते हैं। और सौप्रिय तारा मंडल तो ये पास पास में होते हैं। ध्रुव तारे को अल्फा उर्सा माइनस के नाम से भी जाना जाता है। तो ये जो ध्रुव तारा है ये सबसे तेज चमकता है। उसके बाद आ जाता है आकाशगंगा के संबंध में कौन सा कथन यहाँ पर सही है। आकाशगंगाओं का विस्तार इतना अधिक है कि उनकी दूरी प्रकाश वर्ष में मापी जाती है। आकाशगंगा का निर्माण हीलियम गैसों के बने बादलों से हुआ है। तो कोट वाला क्वेश्चन है और यहाँ पर एक को माना गया है कि आकाशगंगा का विस्तार इतना अधिक है कि उनकी दूरी प्रकाश वर्ष में मापी जाती है। तो यहाँ पर इसके बारे में देख लेते हैं। आकाशगंगाओं के संबंध में केवल एक सही माना गया है। आकाशगंगा असंख्य तारों का समूह होती है। इसका विस्तार अत्यधिक होता है जिस कारण इनके बीच की दूरी प्रकाश वर्ष में मापी जाती है। एक आकाशगंगा का व्यास लगभग अस्सी से डेढ़ लाख प्रकाश वर्ष के बीच में होता है। और कथन दो जो ये सही नहीं है क्योंकि आकाशगंगा का निर्माण हीलियम गैस से नहीं बल्कि हाइड्रोजन गैस से बने विशाल बादलों के संचयन से हुआ है। उसके बाद आ जाता है नेक्स्ट हमारा सौरमंडल के संबंध में कौन सा यहाँ पर सही है। तो यहाँ पर देखें तो निहारिका को सौरमंडल का जनक माना गया है। सूर्य व क्षुद्र ग्रहों की पट्टी के बीच स्थित ग्रहों को भीतरी ग्रह कहा जाता है। बृहस्पति ग्रह सौरमंडल में क्षुद्र ग्रह की पट्टी का पट्टी के अंदर स्थित है। तो कोट वाला क्वेश्चन है और भी जो है इसको सही माना गया एक और दो को। तो यहाँ पर एक और दो निहारिका को सौरमंडल का जनक माना जाता है। क्षुद्र व क्षुद्र ग्रहों की पट्टी के बीच स्थित ग्रहों की भीतरी ग्रह कहा गया है। तो इनके बारे में भी जो डिटेल दी गई है उसको हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर एक और दो को माना गया है सही। निहारिका को सौरमंडल और तारों का जनक माना गया है जो विशाल गैसों का पुंज होता है। इसके अखरोट का निर्माण लगभग पाँच से पाँच पॉइंट छः अरब वर्ष पूर्व हुआ था। सूर्य और क्षुद्र ग्रहों की पट्टी के बीच अवस्थित बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल ग्रहों को भीतरी ग्रह कहा जाता है, जो अधिक घनत्व वाले तथा शैलों व धातुओं से बने होते हैं। और जो कथन तीनों सही नहीं है क्योंकि बृहस्पति क्षुद्र ग्रह की पट्टी के बाहर स्थित है और आकार में सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। तो सबसे बड़ा भी जो है इसको माना गया है बृहस्पति को। अब सूर्य से दूरी के अनुसार इसका जो क्रम है बृहस्पति का, ये कौन से नंबर का होता है तो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं।
उसके बाद आ जाता है निम्नलिखित में से कौन सा कथन ग्रहों के संबंध में सही नहीं है। जोवियन ग्रह की उत्पत्ति जनक तारे से बहुत दूर स्थान पर हुई है। बाहरी ग्रहों का गुरुत्वाकर्षण बल आंतरिक ग्रहों से कम होता है। पार्थिव ग्रह जिसे आंतरिक ग्रह कहते हैं का निर्माण शैलों और धातुओं से हुआ है। तो बी और सी, तो कौन से वाला यहाँ पर सही है? ऑप्शन बी को माना गया है, बाहरी ग्रहों का गुरुत्वाकर्षण बल आंतरिक ग्रहों से कम होता है। तो इसकी भी डिटेल देख लेते हैं। तो ग्रहों के संबंध में कथन भी सही नहीं है, क्योंकि सौरमंडल के बाहरी ग्रहों का गुरुत्वाकर्षण बल आंतरिक ग्रहों से अधिक होता है। उनका आकार बड़ा होता है और इसमें हाइड्रोजन और हीलियम गैस की विशाल व सघन वायुमंडल है। बाहरी ग्रहों में बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून हैं, जिनकी उत्पत्ति चार पॉइंट छह अरब वर्ष पूर्व हुई थी। उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है यहाँ पर कथन रहेगा सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले पत्थरों के छोटे छोटे टुकड़ों को उल्कापिंड कहते हैं। और दूसरा कथन है कि उल्कापिंड वायु में घर्षण के कारण जल जाते हैं। अब कौन से वाला यहाँ पर सही है? और सही माना गया ऑप्शन सी को, तो दोनों ही यहाँ पर सही बताए गए हैं। तो यहाँ पर इनके भी बारे में देख लेते हैं। तो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले पत्थर के छोटे छोटे टुकड़ों को उल्कापिंड कहते हैं। टूटता तारा या लिनोइड इनको कहा जाता है। आपने तारे या टूटते हुए देखोगे तो ये उल्कापिंड है। तो संगठन के आधार पर ये तीन प्रकार के हैं, जो क्रमशः लोहा, निकेल, लोहा तथा सिलिका एवं सिलिकेट से बने होते हैं। उल्कापिंड में पृथ्वी पर गिरने की प्रवृत्ति होती है और ये वायुमंडल के मध्य मंडल में वायु के साथ घर्षण कर जल जाते हैं। बिना जले हुए उल्कापिंड धरातल पर गिरकर गड्ढे का निर्माण करते हैं। ऐसा जो है बहुत ही कम चांस होते हैं पृथ्वी पर गिरने का, और एक दो जगह पर ये गिरे हुए देखे भी गए हैं। और इनका आकार भी बहुत बड़ा होता है और जहाँ पर ये गिर जाते हैं वहाँ पर कई फुट जो है गहरा खड्डा ये कर देते हैं। आप इनके ऊपर अगर सर्च करेंगे तो आपको इनके बारे में मिल जाएगा कहाँ पर ये गिरा था। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सौरमंडल के संबंध में सही नहीं है। सौरमंडल का निर्माण सूर्य और क्षुद्र ग्रह मिलकर करते हैं। सूर्य का खिंचाव बल सौरमंडल को बांधे रखता है। सूर्य सौरमंडल के लिए प्रकाश एवं ऊष्मा का मुख्य स्रोत है। कोट वाला क्वेश्चन है, कौन से वाला यहाँ पर इसमें सही है? सही जाए यहाँ पर ऑप्शन जो है एक माना गया है, केवल एक ही सही है। सौरमंडल का निर्माण सूर्य और क्षुद्र ग्रह मिलकर करते हैं। तो यहाँ पर इनकी डिटेल देख लेते हैं। सौरमंडल के संबंध में कथन एक ही सही नहीं है, क्योंकि सौरमंडल का निर्माण सूर्य, ग्रहों, उपग्रहों, क्षुद्र ग्रहों, पुच्छल तारा आदि से होता है। ये पुच्छल तारा ऐसा, ऐसा होता है जैसे तारे के पीछे या कुछ पूंछ लगी हुई हो, तो इस प्रकार से दिखाई देता है कभी कभी।
तो वर्तमान में सौरमंडल में आठ ग्रह हैं जिन्हें सूर्य से प्रकाश व ऊर्जा प्राप्त होता है। सूर्य मध्यम आयु का तारा है जिसके केंद्र में हीलियम गैसों के नाभिकीय संलयन से उत्पन्न प्रकाश, ऊष्मा व ऊर्जा के विशाल भंडार हैं। उसके बाद है किस खगोलीय पिंड को तारा कहा जाता है? जिनका आकार बहुत बड़ा होता है, जिनके पास अपना प्रकाश तथा ऊष्मा होती है। वह पिंड जो दूसरे खगोलीय पिंड की परिक्रमा करते हैं जिनका आकार सबसे छोटा होता है। और यहाँ पर देखें ऑप्शन रहेगा बी वाला, तो खगोलीय पिंड कहा गए हैं जिनके पास अपना प्रकाश और ऊष्मा होती है। तो यहाँ पर देखें तो उस खगोलीय पिंड को तारा कहा गया है जिसके पास अपना प्रकाश और ऊष्मा होती है। और इनका जीवन चक्कर इसमें विद्यमान hydrogen, helium, carbon, nitrogen, neon, लौह तत्व की मात्रा से होता है। फैलने तथा सिकुड़ने वाले तारे को संपदन तथा जीवाश्म तारे को श्वेत वामन तारे के नाम से जाना जाता है। तारे के कोर में सब जब हाइड्रोजन समाप्त हो जाती है तब रक्त दानव नामक तारे का निर्माण होता है। इसके बाद जो हमारे यहाँ पर जो हिंदी से संबंधित जो हमारे क्वेश्चन आ जाते हैं और जिसमें हमारा यहाँ पर पहला जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से वर्ण का उच्चारण स्थान मूर्धा नहीं है? ट, थ, ढ या री। तो किसका जो उच्चारण स्थान मूर्धा से नहीं होता है? और यहाँ पर देखें तो ऑप्शन रहेगा बी वाला, थ, लरी तुलसा नाम दंता। तो इसका उच्चारण किससे होगा? दांत से होगा। लरी और त्वरग, त थ the the, तो ये दांत से बोले जाते हैं। और री तुलसा नाम मूर्धा होता है, री त्वरग र और ये जो मूर्धन्य स है इनका निर्माण होता है मूर्धा से। उसके बाद जो नेक्स्ट आ जाता है वर्तनी की दृष्टि से इनमें अशुद्ध है। अब अशुद्ध कौन से वाला है? और यहाँ पर देखें तो ऑप्शन एक जो है इसी को अशुद्ध यहाँ पर माना गया है, अर्थात कह देते हैं इसको। उसके बाद आ जाता है नवोड़ा का संधि विच्छेद है। अब नवोड़ा का संधि विच्छेद कौन सा है? और यहाँ पर इसमें देखें तो ऑप्शन रहेगा ए वाला, नव प्लस में उड़ा। अब यहाँ पर संधि कौन सी है? व में क्या है? अ है और उ है। अ और उ में ओ गुण हो जाता है आदगुणा जो सूत्र है उसके द्वारा, तो उसी से नवोड़ा रूप ये बनता है। उसके बाद आ जाता है इनमें से कौन सा फारसी भाषा का एक शब्द है। अब फारसी जो भाषा है उसका यहाँ पर एक ये शब्द है, दुकान, पजामा, नापाक या फिर पेपर। तो फारसी भाषा का शब्द नहीं है। अब जो यहाँ पर नहीं है जो ऑप्शन डी में आया है तो ये पेपर है। पेपर, कागज, दस्तावेज, लेख, पत्थर।
नेक्स्ट आ जाता है निम्नलिखित में से घर शब्द का जो पर्यायवाची यहाँ पर नहीं है, निलय, भुवन, सदन या फिर निकेतन। तो घर शब्द का पर्यायवाची शब्द एक नहीं है। अब नहीं है जो ऑप्शन बी में है भुवन। तो निलय, निकेतन, सदन घर के पर्यायवाची हैं, जबकि भुवन जो है वो संसार जो होता है लोग उसको कह देते हैं। उसके बाद आ जाता है हमारा सिर आंखों पर बैठाना, इस मुहावरे का अर्थ क्या है? बगावत करना, जबरदस्ती का लगाव, बहुत सम्मान देना या पास आकर आकर बैठाना। तो सिर आंखों पर बैठाना इस मुहावरे का अर्थ क्या है? और इस मुहावरे का जो अर्थ होता है बहुत सम्मान देना। नेक्स्ट आ जाता है भविष्यत काल की क्रिया को बहुवचन बनाने में ए पर क्या लगाया जाता है? तो यहाँ पर इनमें ये चिन्ह दिए गए हैं, इनमें से आपने बताना है क्या लगाया जाता है। और इनमें जो बताया गया है ऑप्शन बी को चंद्र बिंदु या फिर अनुस्वार, लता लताएं, कविता कविताएं। उसके बाद आ जाता है इनमें से कौन सा शब्द कर्मधारय समास का उदाहरण है? अंधकूप, तिरंगा, गृह प्रवेश या फिर सुख दुख। तो कौन सा शब्द कर्मधारय समास का उदाहरण है? कर्मधारय समास का जो यहाँ पर उदाहरण है जो ऑप्शन ए में है अंधकूप, तो यही है कर्मधारय का उदाहरण। उसके बाद आ जाता है मिश्र वाक्य। उसने अपना घर लुटा दिया, सूरज उगने पर कुहासा फट गया, उसके पास जो कुछ था वह खो गया, उसका सब कुछ खो गया। तो मिश्रित वाक्य, वाक्य जो तीन है सरल, संयुक्त और मिश्र वाक्य है। एक तो होता है बिल्कुल सिंपल, एक होता है जिसमें दो जुड़े हुए होते हैं संयुक्त, एक है मिश्रण। अब ये मिश्रित वाक्य है तो मिश्रित बताना है और इसमें देखें तो ऑप्शन सी को माना गया है, उसके पास जो कुछ था वह खो गया। मिश्र वाक्य में एक सरल वाक्य कोई दूसरा वाक्य होता है जिसे आश्रित उपवाक्य कहा जाता है, जो प्रधान वाक्य पर आश्रित होगा। और यह जो वाक्य है इसमें प्रधान वाक्य को आश्रित उपवाक्य से जोड़ने के लिए वह का प्रयोग किया गया है।
नेक्स्ट है शोक किस रस का स्थायी भाव है? शांत, रौद्र, करुण या वीर का। तो शोक किस रस का स्थायी भाव है? और ये है ऑप्शन बी वाला, करुण रस का। रस कितने होते हैं? नौ। श्रृंगार, हास्य, करुण, रौद्र, वीर, भयानक, विभत्स, अद्भुत और शांत रस। तो करुण रस में जो है यह होगा शोक स्थायी भाव। उसके बाद जो हमारे यहाँ पर इंग्लिश से संबंधित क्वेश्चन आ जाते हैं, तो यह जो यहाँ पर शब्द आया है तो आपने इसका सैन्यों में समानार्थक बताना है। तो ये प्रेस शब्द है और इसका मतलब होता है शिकारी, शिकार। तो विक्टिम है, वायलेंस है, एस है, फैक्ट है। विक्टिम जो कह देते हैं शिकार को, और ये कह देते हैं वायलेंस हिंसा, और उसके बाद फैक्ट हो जाता है तथ्य, और ये जो हो जाता है किनारा। तो इसका अब आप आसानी से देख सकते हैं कौन से वाला रहेगा। तो ये रहेगा ऑप्शन ए वाला। तो ये विक्टिम है मतलब शिकार, क्योंकि समानार्थक जब आपने यहाँ पर बताना था। उसके बाद है Marina discuss matter seriously choose the correct word in blank. Marina ने मामले पर गंभीरता से चर्चा की। तो इसी का बताना है ए एन the या फिर आल्सो। तो कौन सा यहाँ पर इसका आएगा, और यहाँ पर देखें तो ऑप्शन रहेगा सी वाला, तो यहाँ पर आएगा the. Next आ जाता है करेक्टली स्पेल्ड वर्ड। तो यहाँ पर जो इसमें सही है वही आपने बताना है, और यहाँ पर जो इसमें सही माना गया है ऑप्शन रहेगा डी वाला। तो ये जो लेफ्टिनेंट जो है, लेफ्टिनेंट, तो यही है इसकी। उसके बाद है piece of land on which fruit trees are grown is called. तो यहाँ पर है इसमें एक भूमि का वह टुकड़ा जिस पर फलदार वृक्ष उगाए जाते हैं, उसको क्या कहा जाता है? ऑर्चर्ड, अवेरी, गैलरी या बोटैनी। और इसको जो यहाँ पर इसमें कहा गया है जो ऑप्शन ए में आया है ऑर्चर्ड, या उसको कह देते हैं बागवानी करना, बाग। और ये अवेरी हो गया, और ये गैलरी हो गया, और ये ब्यूटी हो गया। तो ऑप्शन जाए रहेगा जहाँ पर कोई ये फ्रूट वगैरह लगाता है तो बाग कह देते हैं उसको। उसके बाद है यहाँ पर chauffeur is person employ to.
और इसमें देखें तो कौन सा आएगा, यहाँ पर इसमें रहेगा ऑप्शन ए वाला, drive a motor car. Next है divide twelve mangoes three boys. तो यहाँ पर क्या है, इसमें बांटने हैं टू फोर बिटवीन या फिर अमंग। अब यहाँ पर देख सकते हैं ट्वेल्व मैंगोज हैं और तीन लड़के हैं, बारह को तीन लड़कों तीन लड़कों में बांटे। अब यहाँ पर इसमें देखें तो कौन सा आएगा, यहाँ पर इसमें जो रहेगा जो यहाँ पर ऑप्शन डी में आया है अमंग, क्योंकि बिटवीन जाओ दो के बीच में है, यहाँ पर दो से ज़्यादा है, तो अमंग का प्रयोग हमेशा दो से अधिक व्यक्ति या वस्तु के लिए किया जाता है। उसके बाद आ जाता है one young one of a cow is called. तो यहाँ पर young one of a cow, तो गाय का जो बच्चा होता है उसको कहा जाता है चिकन, काफ, कब या किटन। चिकन जो मुर्गी जो है उसके बच्चा कह देते हैं, काफ बछड़ा हो गया, कब ये सावक हो क्या कह देते हैं, और किटन जो है ये बिल्ली का बच्चा हो गया। तो गाय का जो बच्चा उसको क्या कहा जाएगा, और उसको कहेंगे बछड़ा, जो ऑप्शन बी में है। उसके बाद जो नेक्स्ट है, अब हमारे यहाँ पर हरियाणा सामान्य ज्ञान से जो क्वेश्चन हमारे आ जाते हैं। तो हमारे यहाँ पर पहला क्वेश्चन है महाभारत काल में महाभारत काल से सदियों पहले कुरु वंश के आर्यों के काल को निम्नलिखित में से किस युग की शुरुआत के साथ चिन्हित किया गया था? तो ये कृषि, ताम्र, लोहा या फिर धातु युग था। और इनमें देखें तो ऑप्शन आएगा ए वाला, तो ये माना गया है कृषि युग। तो ये जो कृषि युग है इसको महाभारत काल से सदियों पहले कुरुवंश के आर्यों के काल की शुरुआत के साथ चिन्हित किया गया था। और पाषाण काल के बाद के युग को धातु युग के नाम से जाना जा, जाना जाता है। और इस युग के दो चरण थे, जिसमें कांस्य का निर्माण हुआ था और और लोहे का। उसके बाद है करनाल का युद्ध, ये लड़ा गया था।
नादिर शाह और औरंगजेब, नादिर शाह और शाह आलम, नादिर शाह और मोहम्मद शाह, शाह आलम या फिर मोहम्मद शाह। तो ये करनाल का युद्ध हुआ था और ये हुआ था ऑप्शन सी नादिर शाह और मोहम्मद शाह के बीच में चौबीस फरवरी सत्रह सौ उनतालीस को। और इस युद्ध के बाद नादिर शाह ने दिल्ली को खूब लूटा था और वापस जाते समय तख्त ताउस और कोहिनूर हीरा भी अपने साथ ले गया था। उसके बाद है सत्रह सौ नवासी चौरानवे के दौरान दिल्ली और हरियाणा पर किनका शासन था? महादजी सिंधिया, माधवराव सिंधिया, राजाजी सिंधिया या राजा उमेद सिंह का। तो सत्रह सौ नवासी चौरानवे के दौरान दिल्ली और हरियाणा पर जो शासन जो माना गया है जो ऑप्शन ए में आए हैं, तो ये था महादजी सिंधिया का। और ये उज्जैन के शासक थे। और पानीपत का जो तीसरा युद्ध हुआ था सत्रह सौ इकसठ में, इसके बाद मराठाओं के उत्थान में इनका बहुत बड़ा योगदान था। उसके बाद है हरियाणा के गुरुग्राम में माता शीतला का मंदिर। हरियाणा गुड़गांव में तो है माता शीतला का मंदिर, और ये मनसा देवी का मंदिर कहाँ पर है? एग्जाम में ये भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, शीतला माता मंदिर कहाँ पर है, तो ये गुड़गांव में है। और मनसा देवी मानेसर, पंचकुला, महेंद्रगढ़ या मोरनी में। और यहाँ पर रहेगा ऑप्शन सी, तो ये पंचकुला में है। उसके बाद है हरियाणा में कालेश्वर महादेव मठ निम्न में से किस स्थान के नज़दीक है? कालका, हथनीकुंड, कलापुर या कलावाली में। तो कालेश्वर महादेव मठ ये कौन से स्थान के नज़दीक है? और इनमें देखें तो ऑप्शन रहेगा बी वाला, तो यह है हथनी कुंड के। उसके बाद है तोशाम पर्वत पर वायरलेस रिपीटर एंटीना का संकेत क्षेत्र भिवानी, फतेहाबाद, सिरसा या फिर ये सभी है। तो तोशाम पर्वत पर वायरलेस रिपीटर एंटीना संकेत क्षेत्र, और जो माना गया है ऑप्शन सी सिरसा। तो तोशाम पर्वत पर वायरलेस रिपीटर एंटीना का संकेत क्षेत्र भिवानी, सिरसा, फतेहाबाद है। तो यहाँ पर जाइए ऑप्शन डी जाए इसको माना गया है, तो ये सारे के सारे इसमें आ जाएंगे। उसके बाद है भारत के भौगोलिक क्षेत्रफल में हरियाणा का कितना हिस्सा है? Three point two five, two point seven six, two point five eight या वन पॉइंट थ्री फोर का। तो भौगोलिक क्षेत्र जो है इसमें हरियाणा का हिस्सा है, और हरियाणा का जो हिस्सा है इनमें ऑप्शन आएगा सी वाला, तो ये वन पॉइंट थ्री फोर प्रतिशत है। क्षेत्रफल कितना है? चौवालीस दो सौ बारह वर्ग किलोमीटर, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है जो। और भारत के भौगोलिक क्षेत्र का ये वन पॉइंट थ्री फोर प्रतिशत है। उसके बाद है हिसार शहर की स्थापना किसने की थी? रजिया सुल्तान, फिरोज शाह तुगलक, द्रोणाचार्य या फिर अर्जुन सिंह ने। तो हिसार शहर जो है इसकी स्थापना, और इसकी स्थापना का जो आ, माना गया है ऑप्शन बी फिरोज शाह तुगलक।
और इसके अलावा फतेहाबाद, जौनपुर, फिरोजाबाद शहर की भी स्थापना की थी। नेक्स्ट है हरियाणा में राष्ट्रीय आर्द्रभूमि संरक्षण कार्यक्रम के अंतर्गत कितनी आर्द्रभूमियों को मान्यता दी गई है? एक, दो, तीन या फिर चार को। और यहाँ पर इसमें देखें तो ऑप्शन आएगा ये वाला, तो यह है दो को। तो हाल ही में हरियाणा के भिंडवास वन्यजीव अभयारण्य और सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान को रामसर आर्द्रभूमि की सूची में शामिल किया गया है। भिंडावास वन्यजीव अभयारण्य हरियाणा का सबसे बड़ा आर्द्रभूमि मानव निर्मित मीठे पानी का आर्द्रभूमि है। और हरियाणा का सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान अपने जीवन चक्र के महत्वपूर्ण चरण चरणों में निवासी, शीतकालीन प्रवासी और स्थानीय प्रवासी जल पक्षियों की दो सौ बीस से अधिक प्रजातियों के लिए जाना जाता है। उसके बाद है भाखड़ा नहर सिंचाई के लिए हरियाणा के किस जिले को पानी प्रदान करता है? सिरसा, हिसार, रोहतक या इन सभी को। तो भाखड़ा नहर सिंचाई के लिए कौन कौन से जिलों को पानी देता है? और यहाँ पर रहेगा ऑप्शन डी अर्थात इन सभी को, जिसमें सिरसा, हिसार, रोहतक ये सब एक सभी आ जाते हैं। नेक्स्ट है हरियाणा में लोकायुक्त पोर्टल ये किस वर्ष लॉन्च किया गया था? दो हज़ार उन्नीस, बीस, इक्कीस या इनमें से किसी में भी नहीं। तो हरियाणा में लोकायुक्त पोर्टल और इसका संबंध है ऑप्शन बी दो हज़ार उन्नीस से। किनके द्वारा? हरियाणा के जो मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल खट्टर। तो इन्होंने दस्तावेजों के लिए एक डिजिटल स्टोरेज सेवा डिजी लॉकर लॉन्च किया था। और और जो है यहाँ पर मुख्यमंत्री ने बाईस जिलों की नई वेबसाइट लोकायुक्त शिकायत पोर्टल सहित पांच योजनाओं का भी उद्घाटन किया था। और सरल पोर्टल पर आ, सरल जो पोर्टल है प्लेटफॉर्म, इस पर बयालीस नई सेवाओं को जोड़ा था। उसके बाद आ जाता है इनमें से हरियाणा के राज्यपाल नहीं थे महावीर प्रसाद, आचार्य देवव्रत, जयसुखलाल हाथी या फिर बाबू परमानंद। तो हरियाणा के राज्यपाल नहीं हैं जो ऑप्शन, तो यहाँ पर जो इनमें माना गया है ऑप्शन बी वाला आचार्य देवव्रत। तो ये जो है यहाँ पर कभी भी जो राज्यपाल नहीं रहे हैं। इसके अलावा जो यहाँ पर अन्य हैं जैसे महावीर प्रसाद, जयसुखलाल हाथी, बाबू परमानंद, तो ये रहे हैं। और ये जो आचार्य देवव्रत जो है, जो वर्तमान में जो कुरुक्षेत्र में जो गुरुकुल है वहाँ के ये प्रधानाचार्य भी रह चुके हैं। उसके बाद आ जाता है हरियाणा के निम्नलिखित में से किस जिले में लाल चेस्टनट मिट्टी पाई जाती है? रोहतक, सिरसा, यमुनानगर या इनमें से किसी में भी नहीं। तो लाल चेस्टनट मिट्टी पाई जाती है और इनमें देखें तो ऑप्शन आएगा सी वाला, तो यह है यमुनानगर। उसके बाद आ जाता है छोटा खरगोश जिसने बाजार योग्य भार प्राप्त कर लिया हो उसको क्या कहा जाएगा? किट, फर, प्लेट, बेल्ट या फिर फ्रायर। तो बाजार योग्य भाव को प्राप्त कर लिया हो तो कौन? छोटा खरगोश।
मतलब जो है यहाँ पर तुलने के लिए कह सकते हैं आप, तो तैयार हो चुका हो। और इसमें जो है ऑप्शन रहेगा डी वाला, तो इसको फ्रायर कह देते हैं। उसके बाद है सरसों के उत्पादन में हरियाणा का कौन सा जिला प्रथम स्थान रखता है? महेंद्रगढ़, फरीदाबाद, रोहतक या पानीपत। तो सरसों के उत्पादन में, और इनमें देखें तो हमारा जो यहाँ पर सी आंसर है ऑप्शन ए वाला रहेगा, क्योंकि महेंद्रगढ़ जो है इसको सरसों के उत्पादन के लिए जाना जाता है। इसके अलावा जो खनिज पदार्थ हैं ये भी महेंद्रगढ़ में ज़्यादा पाए जाते हैं। उसके बाद है।